बीजेपी विधायक रमेश मैंदुला की माताजी की पुनितिथी पाटनी पुरस्थित साई मंदर में मनाई गई जहां गौ माताओं को चपन भोग लगाया कया तो वही साधू संतों को भी भोजन कराया कया देखे इस खास रिपोर्ट में इंदौर की दो नंबर विधान सभा से बीजेपी विधायक रमेश मैंदुला ने अपनी माताजी की पुनितिथी पर अनूठा संदिश दिया दरजल पाटनी पुरस्थित साई मंदर में विधायक मैंदुला ने गौ माताओं के लिए छपन भोग बनवाया जहां गौ माता को भोग लगाया कया इस मौके पर बीजेपी के रास्ची महासचेफ कैलाश विजेवर की पहुँचे जिन्होंने गौ सेवा की झाल झाल इस माकी पर इनोर्ष शहर के सभी साधू संतों को विधायक रमेश मेंदुला ने भोजन करवाया। वहीं के लाश विजेवरकी ने संतों को दक्षणा देकर आशिरपात लिया। गो माताओं के लिए 56 भोग का प्रसाद चाड़ा। अब देखेंगे 56 प्रकार के लड्डू बने हैं और यह सब गो माता को आज खिलाए जा रहे हैं। बाकी अन्य गोशालों में हम भेजेंगे यहां से और एक अद्भूत आयो जाने हैं अपने आप में बहुत अद्भूत आयो जाने हैं। मुझे कहते हुए बहुत प्रसनता है कि रमेश जी ने आज एंद्वार के सब मठ साधूं को भी बलाकर उनके भोजन की प्रशादी की विवस्ता की हैं और सारी गोशालाओं को भी लड्डू भेजने का है आयो जीन की है। कुल मिलाकर विधायक रमेश मेंदुला ने अपनी मा की पनितिती पर साधगी के साथ साथ गौशेवा और संतों की सेवा का अनूठा संतेश दिया। यूर रपोर्ट एंपी न्यूज एंदौर।